नमस्कार दोस्तों, कंस्ट्रक्शन में shuttering work का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है। अगर हम shuttering ढंग से नहीं करते हैं तो हमारे जो स्ट्रक्चर होता है, जो हमारी आरसीसी होती है, उसका शेप उल्टा सीधा आ सकता है, बेकार हो सकता है। इसलिए shuttering का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है। तो जब भी हम shuttering करते हैं उस समय हमें किन किन पॉइंट्स पे ध्यान रखना चाहिए, क्या क्या चीज़ें देखनी चाहिए shuttering और Staging के टाइम पे, वो आज हम इस वीडियो में बताएंगे। दोस्तों देखिए, अक्सर आपने देखा होगा कि साइटों पे हमारे बांस, बल्ली और प्लाईवुड से shuttering हो जाती है और मैक्सिमम हर जगह 90% बांस, बल्ली और प्लाईवुड का यूज़ होता है और गांव साइड देहात में तो 100% बांस, बल्ली, प्लाईवुड का इस्तेमाल करके लोग अपना shuttering work पूरा करते हैं। तो जब भी आप बांस से Staging कर रहे हो या फिर बल्ली से Staging कर रहे हो या प्लाईवुड से आप shuttering कर रहे हो, उस समय आपको किन पॉइंट्स का खास तौर पे ध्यान रखना चाहिए इस वीडियो में आपको बताएंगे। तो ये वीडियो आप लास्ट तक देखिएगा और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, इस वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वो खास पॉइंट्स जो Staging और shuttering के समय हमें ध्यान में रखना चाहिए। अगर इन पॉइंट्स को हम ध्यान में रखते हैं तो हम, हमें बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा। अगर इन पॉइंट्स को हम ध्यान में नहीं रखते हैं तो बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। ऐसी लापरवाही आपको नहीं करनी है। तो ये पॉइंट्स आप खास तौर पे अपने ध्यान में रखें। तो सबसे पहला पॉइंट जो हम देखते हैं, जब भी हम अपनी बल्ली लगाएं तो कभी भी ब्रिक के ऊपर Staging ना करें। कभी भी अपनी बल्ली ऐसे ना कि आपकी बल्ली छोटी पड़ रही हो तो नीचे आपने 8-10 ब्रिक लगाई और ब्रिक के ऊपर, ईंटों के ऊपर Staging कर दी, तो ये गलती कभी ना करें। अगर आप ईंटों के ऊपर Staging करेंगे तो क्या होगा कि हमारे कंक्रीट का जो है काफ़ी लोड होता है, काफ़ी वेट होता है हमारे कंक्रीट का। तो जब कंक्रीट पड़ेगी तो हमारी बल्ली क्या खिसक सकती है, ईंटों से खिसक जाएगी और जाहिर सी बात है खिसक जाएगी। और जब खिसकेगी तो क्या होगा, छत हमारा नीचे आ जाएगा और काफ़ी नुकसान हो सकता है, आपका छत टेढ़ा मेढ़ा निकल सकता है, आपकी जो स्ट्रेंथ है वो नहीं मिल पाएगी। तो सबसे पहला काम ये करें कि कभी भी ईंटों के ऊपर Staging ना करें। दूसरी चीज़, मिट्टी के ऊपर Staging ना करें। जब भी आप ग्राउंड फ्लोर का छत की shuttering Staging कर रहे हैं उस समय ध्यान दें, सबसे पहले आप फ्लोर पीसीसी करिए। Shuttering लगाने से पहले फ्लोर की पीसीसी कर लें, फिर आप shuttering work स्टार्ट करें। मिट्टी पे अगर आप करेंगे तो मिट्टी की स्ट्रेंथ इतनी नहीं होती है कि वो आपकी बल्ली को, आपके वेट को रोक सके, वो नीचे धंस जाएगी, थोड़ा बहुत नीचे धंसेगी और आपका ऊपर का जो लेवल होता है ना उसमें वेरिएशन आ जाएगा, आपके छत का लेवल बेकार हो जाएगा और आपका छत टेढ़ा मेढ़ा ढल जाएगा। इसलिए जब भी आप ग्राउंड फ्लोर में Staging करने जा रहे हैं तो सबसे पहले पीसीसी करिए, मिट्टी पे कभी Staging ना करिए। ये दूसरा पॉइंट आप ध्यान रखिए। तीसरी पॉइंट क्या होती है कि जब भी आप बल्ली लगाते हैं, जब भी ऊपर आप बल्ली लगाते हो उसको वाई शेप में लगाइए, ऐसे लगाइए। कभी वैसे सीधी, ऐसे सीधी मत लगा दीजिए, क्योंकि सीधी होगी ना तो वो खिसक जाएगी। तो उसमें एक अपना बीट मार के, एक लकड़ी का टुकड़ा मार के वाई शेप में हमेशा Staging करें। इससे क्या होगा कि उसको दोनों तरफ से ऐसे स्ट्रेंथ, अब वाई से ऐसे हो जाएगा ना ऐसे, तो उसको दोनों तरफ से स्ट्रेंथ मिलेगी और दोनों तरफ से एक, एक तरह से वो स्टैंड जैसा बन जाएगा। कभी भी आप स्टैंड देखते हैं, एक सिंगल डंडी नहीं होती स्टैंड, आप बाइक भी खड़ी करते होंगे तो ऐसे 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 खड़ी होती है, एक वाई शेप बन जाता है। तो किसी भी चीज़ को मजबूती से पकड़ बनाने के लिए हमें हमेशा बल्ली के ऊपर वाई शेप में जो है shuttering में Staging करनी चाहिए। वाई एक लकड़ी का बट्टा मार के और उसको खड़ा करना चाहिए। कभी भी सिंगल बल्ली आप प्लाईवुड से खड़ी ना करें। तो तीसरा पॉइंट ये है हमारा कि बल्ली को का सपोर्ट जो है वो वाई शेप में दीजिए। चौथी चीज़ है कि कभी भी आप बल्ली या फिर बम्बू जो आपका बांस है उसको कभी भी तिरछा ना लगाएं, बिल्कुल 90 डिग्री स्ट्रेट लगाएं। ज़्यादातर क्या होता है कि थोड़ी सी बल्ली बड़ी होती है तो लोग ऐसे तिरछा लगा देते हैं। अब तिरछा लगेगा तो उस पर लोड पड़ेगा तो नीचे भगेगा। अब उसमें क्या करते हैं लोग, कीले ठोक देते हैं, जिसकी वजह से वो भगता है पर हमें दिखता नहीं, हमें लगता है यार भगा नहीं, लेकिन वो भगता है, वो भगता है। हमारा ऊपर जो है हमारा स्ट्रक्चर उसका वेरिएशन हो जाता है, उसमें वेरिएशन आ जाती है, वो ख़राब हो जाता है, पता नहीं चलता। इसलिए कभी भी उसको ऐसे तिरछा ना करें। और कभी कभी ज़्यादा लोड पड़ेगा तो गिर भी जाएगा पूरा, तीन चार एक साथ अगर आपने एक ही डायरेक्शन में कर दिया तो वहाँ गिर भी सकता है, पूरा छत एक साथ नीचे को आ सकता है। तो ये गलती कभी ना करें। कई आपने वीडियोस में देखा होगा छत ही को कंक्रीटिंग चल रही और छत कोलैप्स हो गई, पूरी नीचे को गिर गई। तो ये इसी गलती की वजह से होता है। जब भी हम बल्ली टेढ़ी लगाते हैं और एक ही डायरेक्शन में लगा देंगे तो वो उस समय कोलैप्स हो ही जाएगा, छत गिर जाएगा। तो ये गलती सबसे बड़ी गलती होती है, तो ये गलती ना करें, कभी भी बल्ली को तिरछी ना लगाएं। चौथा चीज़ ये है कि जो आप बल्ली लगाते हैं वो कितनी लगनी चाहिए, बल्ली आप कितनी लगाते हैं, या फिर आप जो भी जो भी shuttering जो भी वर्टिकल आप लाएंगे, बम्बू लगाएं, बल्ली लगाएं, वो कितना लगना चाहिए, तो उसका एक रेशियो होता है। आपका जो भी एरिया है उसको देख लीजिए और एक मीटर स्क्वायर, वन मीटर स्क्वायर में के हिसाब से एक बल्ली आनी चाहिए। एक मीटर स्क्वायर से ज़्यादा एरिया आप ना लें, कम लगा सकते हैं, कम लगा सकते हैं आप 500 मीटर पे लगा सकते हैं, तीन सौ, सॉरी, पाँच सौ एम एम पे लगा सकते हैं, तीन सौ एम एम पे लगा सकते हैं, लेकिन एक मीटर से ज़्यादा एरिया नहीं होना चाहिए। एक बल्ली से दूसरे बल्ले के बीच का डिस्टेंस एक मीटर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, आप उससे कम रखें। अगर एक मीटर से ज़्यादा रखेंगे तो आपका जो है सपोर्ट प्रॉपर डिवाइड नहीं हो पाएगा। एक बल्ली पे अगर ज़्यादा सपोर्ट आएगा तो वहाँ पे आपको नुकसान हो सकता है, वो बल्ली टूट भी सकती है, गिर भी सकती है। तो इस बात का खास ख्याल रखें, जो बल्ली का रेशियो होता है वो वन मीटर स्क्वायर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अब हम आ जाते हैं स्लैब की बात करते हैं। जो स्लैब पे हम प्लाई लगाते हैं उनके बीचों में आपने देखा होगा उन प्लाई के बीच में अक्सर गैप रह जाता है, एक दरार सी रह जाती है और ज़्यादातर लोग उसमें कुछ भरते नहीं, उसको ऐसे ही छोड़ देते हैं, उसके ऊपर कंक्रीटिंग करते हैं। अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो ये बहुत बड़ी गलती है। ये सारी चीज़ें तो आपको एक्सीडेंटली हो सकती हैं, पर वो तो आपको प्रॉपर नुकसान करेगा, हंड्रेड परसेंट करेगा। क्यों करेगा कि जो आपको दरारें दिख रही हैं उस दरारों से सारी सैलरी जो है, हमारे कंक्रीट की सैलरी है, वो नीचे गिर जाएगी और हमारे कंक्रीट का वाटर सीमेंट रेशियो जो होता है वो जो है वो कम हो जाएगा, हमारे पानी और सीमेंट लेके सारा गिर जाएगा। अब क्या होता है, हमारे कंक्रीट में सीमेंट का रेशियो कम हो गया, हम एम ट्वेंटी लेके आ रहे हैं, एम ट्वेंटी फाइव लेके आ रहे हैं, हम सोच रहे हैं one ratio one ratio two है, एम ट्वेंटी फाइव है, हमने क्यूब टेस्ट भी कर लिया, क्यूब में भी हमारा स्ट्रेंथ पूरा दिखा रहा है, लेकिन छत पे हमें स्ट्रेंथ कहाँ से मिलेगा जब आपका सीमेंट ही नीचे गिर गया। तो इन दरारों को सबसे पहले आप टेप से चिपका के बंद कर दें। और टेप से अगर आपके पास, अगर आप पॉलीथीन का यूज कर सकते हैं तो पॉलीथीन का यूज कर लें, वो ज़्यादा अच्छा होता है, क्योंकि टेप भी कभी-कभी कंक्रीटिंग के समय उखड़ जाता है या फिर हम सरिया जब बांधते हैं उस समय उखड़ जाता है। तो इन दरारों को तो बिल्कुल ना छोड़ें, ये हमारी सारी सैलरी नीचे गिरा देते हैं और सीमेंट की रेशियो को कम कर देते हैं। तो ये जो आपके पॉइंट्स हैं इनका खास ख्याल रखिए। जब भी आप shuttering कर रहे हो तो सबसे पहले Staging का खास ख्याल रखिए कि Staging जो आप कमज़ोर ना करें, जिसकी वजह से आपका छत कोलैप्स कर सकता है, उससे आप बचें। और कभी भी प्लाई के बीच में आप दरार ना छोड़ें ताकि आपकी सैलरी नीचे ना गिरे और आपका जो है वाटर सीमेंट रेशियो जो होता है डब्ल्यू सी रेशियो, वो कम ना हो। अगर डब्ल्यू सी रेशियो कम हो जाएगा तो स्ट्रेंथ कम हो जाएगी, इसी वजह से ज़्यादा से ज़्यादा छतों में क्रैक्स आते हैं। तो क्रैक्स जो होता है वो इसी वजह से आते हैं जो हमारी सैलरी ज़्यादा नीचे गिर जाती है। तो ये गलती कभी भी ना करें, उन दरारों को ज़रूर भरें और ये सारे पॉइंट्सों को आप क्लियर करें जब भी आप shuttering करा रहे हो। अगर आप इंजीनियर हैं तो भी, नहीं तो अगर आप, अगर आप इंजीनियर नहीं भी हैं, आप अपना घर भी बनवा रहे हैं तो इन पॉइंट्स का खास ख्याल रखें और देखें आपका मिस्त्री ये काम कर रहा है कि नहीं, आपका ठेकेदार ये चीज़ें जो हैं, जो पॉइंट्स हमने बताए इसका उपयोग कर रहा है कि नहीं, चीज़ें फॉलो कर रहा है कि नहीं। अगर नहीं कर रहा हो तो उसे आप बोलिए कि ऐसे करो और ऐसे हमारा घर बना के दो। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो shuttering की, और जब भी आप shuttering करा रहे हो इन चीज़ों को फॉलो करें। Thank you very much.